अगर बात करें धनिया की मसालों के अंदर धनिया एक ऐसी कोमोडिटी थी जो तेजी के तरफ जाती हुए दिखाई दे रहे थी लेकिन आज सभी मसाले वापिस से हलके लाल लंके साथ कारोबार की शुरुआत करते हुए दिखाई दे रहे हैं दरसल जो export demands निकलेते वो कही न कहीं दब गए है जिसकी वज़ा से मसालों के अंदर जो तेजी आनी चाहिए थी वो तेजी बनती हुए दिखाई नहीं दे रही है लेकिन trend positive है अभी भी जो उमीद है कि festival season में demand pick up हो सकती है उसके चलते एक bounce back आ सकता है धनिये की बात करें तो November वायदा अभी भी 8000 के उपर है नीचे में 7800 से लेकर उपर में 8200 की range फिलाल धनिये के अंदर देखने को मिल सकती है निचले सरों पर धनिये में भी खरिदारी की रनिती बनाए जा सकती है धनिये के साथ हल्दी फिलाल बाइंग से दूर रहें क्योंकि अभी इसमें बहुत जादा momentum आता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है लगातर हम देख रहे है कि 72 सो से लेकर 74-75 सो की range में कारोबार करती दिखाई दे रही है तो फिलाल हल्दी के अंदर इसी range में trading expected है कि आगे एक हफते तक देखने को मिल सकती है हल्दी के अंदर फिलाल bind को avoid करे हल्दी के साथ जीरे में भी उठापटा का मोहल है जीरा भी लगातर एक range में कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है 14,000 के उपर है लेकिन 15,000 के उपर sustainability नहीं है तो जीरे में भी थोड़ा सा wait and watch की policy अपना कर चलना चाहिए